नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। Capital TV के खुलासे का आज बंगाल चुनाव पर जबरदस्त असर हुआ। Capital TV ने दो दिन पहले ममता बनर्जी के चावल चोर मंत्री का पर्दाफाश किया था। आज BJP ने Capital TV की स्पेशल रिपोर्ट पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हमारी रिपोर्ट में पेश किए गए सबूतों के आधार पर ममता बनर्जी के food and supply minister Jyotipriya Mallick के खिलाफ जांच की मांग की है। आज भी देखिए बंगाल की राजनीति में भूचाल लाने वाली Capital TV की इस Exclusive report को।
नमस्कार, Capital TV के स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है। आज हम बंगाल में लूट खसोट का एक ऐसा काला अध्याय खोलने जा रहे हैं जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। आज हम बंगाल के उस चावल चोर का चेहरा बेनकाब करेंगे जो ममता सरकार का मंत्री है, दीदी का बेहद करीबी है। हमारे पास वो सबूत हैं, वो दस्तावेज हैं जिसे देखने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि ममता सरकार के मंत्री 10 साल तक सिर्फ और सिर्फ लूटने का काम करते रहे। मंत्रियों ने काला धन जमा किया, गरीबों के अनाज की चोरी की, एक ऐसा रैकेट चलाते रहे जिसमें गरीब मरता रहा और टीएमसी के नेताओं का घर भरता रहा। आज हम आपको दिखाएंगे ममता सरकार के एक ऐसे मंत्री का काला करतूत जिसने अपनी कुर्सी का फायदा उठाकर Money Laundering करने वालों के साथ मिलकर करोड़ों की हेराफेरी कर डाली। Jyotipriya Mallick बंगाल की राजनीति का बड़ा नाम है। तृणमूल कांग्रेस के सीनियर लीडर हैं, ममता दीदी के काफी नजदीकी माने जाते हैं। इतने खास कि ममता बनर्जी ने अपनी कैबिनेट में फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर बना दिया। सत्ता की इसी हनक में उन्हें लगा कि वो जनता के साथ-साथ कानून को भी चकमा दे सकते हैं, काला धन जमा कर सकते हैं, करोड़ों की हेराफेरी कर सकते हैं। और यही वजह कि उन्होंने बेफिक्र होकर, बेझिझक, बेखौफ Money Laundering करके जनता के करोड़ों रुपए से अपनी जेबें गर्म कर ली। कट मनी वाली सरकार में इस मंत्री ने तो जैसे अपने ओहदे को मनी प्लांट समझ रखा था, जब चाहा जितना चाहा पैसे तोड़ लिए। हमारे पास Jyotipriya Mallick के काले कारनामों का पूरा कच्चा चिट्ठा है, वो सारे सबूत हैं जो लोगों के खून पसीने की कमाई पर इस मंत्री के ऐशो आराम की गवाही देते हैं। वो सारे कागजात आपके सामने रखें। इससे पहले Jyotipriya Mallick की फैमिली का गेम भी जान लीजिए। प्रियदर्शनी मलिक Jyotipriya Mallick की बेटी हैं। वो बारासात के ध्रुवा चांद हल्दर कॉलेज की टीचर है।
अब जरा सोचिए कि एक टीचर की सैलरी क्या हो सकती है। जी हां, आपने जो सोचा वो सही है, चंद हजार रुपए। सरकारी डेटा के मुताबिक इनकी सालाना सैलरी ढाई लाख के आसपास है, लेकिन यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया में इनका जो अकाउंट है वो कुछ और ही कहानी बयां करता है। Priyadarshini Mallick, daughter of Jyotipriya Mallick का बैंक अकाउंट नंबर है zero three seven zero one zero one five nine one two eight. अब इस अकाउंट में पैसे के लेन देन का खेल समझने की कोशिश कीजिए। बात डीमोनेटाइजेशन के वक्त की है। काले धन को निकलवाने के लिए जब नोटबंदी की घोषणा हुई थी तो प्रियदर्शनी के इस अकाउंट में जैसे पैसों की बारिश होने लगी। डीमोनेटाइजेशन की घोषणा के बाद इस अकाउंट में तीन करोड़ छत्तीस लाख सड़सठ हजार चार सौ तिरानवे रुपए जमा किए गए। अगर आपने यह आंकड़ा ठीक से नहीं सुना है तो फिर से सुन लीजिए, तीन करोड़ छत्तीस लाख सड़सठ हजार तीन चार सौ तिरानवे रुपए। अब आपके मन में यह सवाल उठना लाजमी है कि ढाई लाख सालाना कमाने वाली टीचर के पास इतना पैसा आया कहां से? और जब इनसे पूछताछ हुई तो इन्होंने कहा कि ट्यूशन पढ़ा पढ़ा करके इन्होंने इतना जमा किया है। अब इस पर यकीन करना तो मुश्किल है, लेकिन अगर वो ये कह रही हैं कि ट्यूशन पढ़ा करके इतने जमा किए हैं तो स्कूल टीचर, एक सरकारी स्कूल टीचर को ट्यूशन पढ़ाना भी तो गैरकानूनी है। इसमें कोई शक नहीं कि ये पैसे दीदी के food and supply minister Jyotipriya Mallick का पैसा था। वो डिमोनेटाइजेशन के दौरान अपनी बेटी को शायद उन्होंने बैंक में रखने दिया हो। और इसी तरह jyotipriya mallick की पत्नी के अकाउंट को भी जब हमने खंगाला तो पता चला कि साल 2017-18 यानी वही डीमोनेटाइजेशन के दौरान मोनीदीपा मलिक, वाइफ ऑफ jyotipriya mallick ने अपने आईडीबीआई बैंक के अंगूल ब्रांच में चार करोड़ उनतीस लाख बीस हजार दो सौ ग्यारह रुपए जमा किए। मोनीदीपा मलिक का अकाउंट नंबर है seven seven five six five double one zero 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 eight four two. और एक बार फिर से सुन लीजिए कि इस अकाउंट में कितने पैसे जमा किए गए, चार करोड़ उनतीस लाख बीस हजार दो सौ ग्यारह रुपए। jyotipriya mallick की पत्नी और बेटी कोई बिजनेस नहीं करती, ना कोई इंडस्ट्री चलाती है, तो सवाल यह है कि फिर इनके पास इतना पैसा आया कहां से? इसका जवाब तो jyotipriya mallick को ही देना होगा, या फिर जांच एजेंसियों को इसकी जांच पड़ताल करनी चाहिए ताकि यह पता चल सके कि mamata Banerjee के मंत्रिमंडल में बड़े-बड़े मंत्री किस तरह से जनता को चूना लगाकर अपनी जेबें गर्म कर रहे हैं।
अपना घर भर रहे हैं। सवाल यह है कि जब Jyotipriya Mallick की बीवी और बेटी कुछ करती नहीं तो इतना पैसा आया कहां से? हमारे लिए इसका जवाब ढूंढना बिल्कुल ही आसान था। जिस तरह से ममता सरकार में फूड एंड सप्लाई मिनिस्ट्री भ्रष्टाचार का अड्डा बना, हालांकि इन लोगों ने तो कबूल भी किया है, उससे इसके मंत्री और दोस्त मालामाल हो गए। अब हम आपको दिखाएंगे कैसे Jyotipriya Mallick ने Money Laundering करने वालों के साथ रिश्ते बनाए और फर्जी कंपनियों के जरिए पंचानवे करोड़ रुपए की हेराफेरी कर डाली। लेकिन उससे पहले हम आपको दिखाते हैं ब्लैक मनी की हेराफेरी करने वाले यानी Money Launderer अभिषेक चोखानी के साथ Jyotipriya Mallick के प्रगाढ़ रिश्ते का सच। अभिषेक चोखानी कोलकाता का एक जाना माना Money Launderer है। कुछ वक्त पहले इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इसकी काली करतूतों को पकड़ने के लिए इसके घर और ऑफिस में छापे भी मारे थे, जिसमें काफी बड़ी रकम की टैक्स चोरी का पर्दाफाश हुआ था। और साथ ही अभिषेक चोखानी की 111 कंपनियों के बारे में पता चला था। ये सारे के सारे ये शेल कंपनियां थी जो असल में काले धन की हेराफेरी का धंधा करती थी। अब आपको ये लिस्ट देखना होगा, इस लिस्ट को देखिए, एक एक नाम को पढ़िए, इसमें वो सारी कंपनियां हैं, वो सारे दस्तावेज हैं ऑथेंटिक, जिसका इस्तेमाल Money Laundering के लिए किया जाता था। और इन सभी कंपनियों में अभिषेक चोखानी का कंट्रोल होता था। नाम के लिए इन कंपनियों में 6 डायरेक्टर्स थे, उसकी भी लिस्ट आपके सामने हम लोग रख रहे हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि चोखानी और Jyotipriya Mallick के बीच क्या रिश्ता है। हमारी इन्वेस्टिगेशन से पता चला कि इन 111 शेल कंपनियां जिसकी लिस्ट हमने अभी पेश की है, इन कंपनियों को Jyotipriya Mallick के सगे संबंधियों, उनके नजदीकियों ने अधिग्रहित किया और फिर उनके जरिए Jyotipriya Mallick ने ब्लैक मनी को सफेद करने का दुस्साहस किया है। हमारे पास वो सारे सबूत हैं, वो सारी जानकारियां हैं जिससे mamata Banerjee के इस चहेते मंत्री की काली करतूत का पूरा का पूरा पर्दाफाश हो जाता है। सबसे पहले आपको अभिषेक चोखानी के उन शेल कंपनियों के बारे में बताते हैं जिसे Jyotipriya Mallick, ये ममता दीदी के करीबी मंत्री के परिवार के सदस्यों और उनके नजदीकियों ने अधिग्रहित किया और करोड़ों रुपए की हेराफेरी कर डाली। हमारी तहकीकात के दौरान हमें अभिषेक चोखानी की 4 ऐसी कंपनियों का ब्यौरा मिला जिसमें Jyotipriya Mallick के सगे संबंधी डायरेक्टर या फिर शेयर होल्डर बने। नोट करने वाली बात यह है कि 2016-2017 के दौरान जब उन्हें लगा कि वो पकड़े भी जा सकते हैं तो उन्होंने कंपनी के डायरेक्टरशिप में बदलकर डमी डायरेक्टर्स भी बिठा दिए और ये सिर्फ दिखाने के लिए किया गया था। असल में निवेश का नियंत्रण तो हमेशा से उनके पास ही रहा। अब जरा इन चार कंपनियों के भी नाम जान लीजिए। पहली कंपनी है Shri Hanuman real con private limited, दूसरा है ग्रेशियस इनोवेटिव प्राइवेट लिमिटेड और तीसरा है ग्रेशियस क्रिएशन प्राइवेट लिमिटेड। अब हैरान करने वाली बात यह है कि इन तीनों कंपनियों का पता एक ही है, hundred oblique seventy five Bhagwati colony, Jessore road, Dumdum, Kolkata. और चौथी कंपनी का नाम है मायापुर मर्केंडाइज प्राइवेट लिमिटेड। इन चारों कंपनियों में 2011 तक अभिषेक चोखानी और उसके डमी डायरेक्टर्स थे और इसके बाद jyotipriya mallick के सगे संबंधियों की एंट्री हो जाती है। मतलब ये कि बंगाल में सरकार आते ही mamata banerjee की इनका काम शुरू हो जाता है। अब जरा हनुमान रियल कॉन प्राइवेट लिमिटेड की डिटेल देखिए। इसमें मार्च 2008 से नवंबर 2011 तक अभिषेक चोखानी और उनके लोग अशोक कुमार चोखानी, अशोक अग्रवाल डायरेक्टर थे। हमें मिली जानकारी के मुताबिक इस कंपनी में jyotipriya mallick की पत्नी मोनीदीपा मलिक, बेटी प्रियदर्शनी मलिक डायरेक्टर बनी। साथ ही jyotipriya mallick के brother in law Ashok Kumar Sen और दो रिश्तेदार सुकन्या दास और मोमता दास को भी कंपनी में डायरेक्टर बनाया गया। इस तरह बाकी के तीन कंपनियों का भी बिल्कुल सेम पैटर्न है। इससे एक बात तो साफ है कि कोलकाता के जाने माने मनी लॉन्ड्रर के साथ jyotipriya mallick के घनिष्ठ संबंध हैं। एक वरिष्ठ मंत्री का अभिषेक चोखानी जैसे मनी लॉन्ड्रर से करीबी रिश्ता होना, शेल कंपनियों में हिस्सेदारी होना कई गंभीर सवाल खड़े करता है। हमारी तहकीकात के दौरान हमें शेयर होल्डिंग में बदलाव के भी सबूत मिले। आरओसी में फाइल किए गए इस दस्तावेज को देखिए। ग्रेशियस क्रिएशन प्राइवेट लिमिटेड में jyotipriya mallick की पत्नी मोनीदीपा मलिक के पास एक शेयर दिखाया गया है। बाकी के शेयर मलिक परिवार के दो शेल कंपनियों के पास है। कानून के जानकार बताते हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को धोखा देने के लिए ऐसा किया जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि इस इन कंपनियों में कैसे बोगस शेयर के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई, कैसे अभिषेक चोखानी की शेल कंपनियों में शेयर अलॉट किए गए, इसकी पूरी डिटेल अब आप देखेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। 2008 में Sharda arts private limited, gracious creation private limited के जरिए 3 करोड़ 15 लाख रुपए। 2010 में इन्हीं कंपनियों के जरिए एक करोड़ पंचानवे लाख रुपए और यही 2008 में सेम कंपनी है और इसके जरिए 2 करोड़ रुपए। 2010 में यही कंपनियों, दोनों company Sharda arts private limited और ग्रेशियस क्रिएशन प्राइवेट लिमिटेड के जरिए एक करोड़ बिरानवे लाख रुपए और 2008 में Shri Hanuman real con private limited के जरिए एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए। 2010 में इसी कंपनी श्री हनुमान रियल कॉन के जरिए दो करोड़ नौ लाख रुपए और 2008 में मायापुर मर्केंडाइज प्राइवेट लिमिटेड के जरिए छह करोड़ बिरासी लाख पच्चीस हजार रुपए। मतलब ये जो डाटा, ये जो टेबल में दिखा रहा हूं, उसका मतलब यही है कि उन्नीस करोड़ रुपए से ज्यादा की हेराफेरी jyotipriya mallick के परिवारों ने इन शेल कंपनियों के जरिए की। नोट करने वाली बात है कि इन पैसे से लेन देन का काम 2011-2012 में रियल एस्टेट और फिक्स्ड डिपॉजिट में किया गया और कानून के मुताबिक ये मामला अभी भी खोला जा सकता है। अभी भी ये जो पैसे का जो पूरा जो लेन देन हुआ है उसके 10 साल पूरे नहीं हुए हैं और इसलिए jyotipriya mallick के ऊपर खतरा मंडरा रहा है। अब तक हमने आपको दिखाया किस तरह से jyotipriya mallick के परिवार और सगे संबंधियों ने अभिषेक चोखानी के साथ मिलकर सेल कंपनियों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का काला खेल खेला। अब बात करते हैं jyotipriya mallick के दोस्तों के कारनामों के बारे में। jyotipriya mallick के एक दोस्त हैं बाकीपुर रहमान। ये अक्सर jyotipriya mallick के दफ्तर में नजर आते हैं। बताया जाता है कि jyotipriya mallick के काले धन का एक बड़ा हिस्सा ये बाकीपुर रहमान के पास ही है। ज्योतिप्रिय फूड एंड सप्लाई के मिनिस्टर हैं और बंगाल के इस मंत्री की सबसे शर्मनाक करतूत तो ये है कि गरीबों के लिए चल रहे पीडीएस सिस्टम को इन्होंने अपने भ्रष्टाचार और मोटी कमाई का जरिया बना दिया। ये जो चावल चोर कहा जाता है, ये इसी वजह से कहा जाता है, यही डिपार्टमेंट है। गरीबों का चावल चुराकर अपनी तिजोरी भरने में बाकीपुर रहमान की भी बहुत मिलीभगत है। बताया जाता है कि वो न सिर्फ पीडीएस सिस्टम में गड़बड़ी करता है, बल्कि इसके अपने तीन-तीन राइस मिल भी हैं और गड़बड़ झाला उसमें भी कम नहीं है। हमारी तहकीकात में ऐसे ऐसे सबूत मिले हैं जिससे साबित होता है कि jyotipriya mallick ने बाकीपुर रहमान और उसकी सेल कंपनियों के साथ मिलकर चावल का काला खेल खेला और इकसठ सिक्सटी वन करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है। इस बात को ठीक से समझने से पहले इन कंपनियों की लिस्ट को देखिए। ये कंपनियां बाकीपुर रहमान से जुड़ी हुई कंपनियों की लिस्ट है। इस लिस्ट में एक कंपनी है NPG rice mill private limited. इसके जरिए कितने करोड़ रुपए के न्यारे व्यारे हुए ये हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन बाकीपुर रहमान की कुछ और पहचान को भी जानना जरूरी है। बाकीपुर रहमान Jyotipriya Mallick के अंग तरंग मित्र हैं। वो बांग्ला फिल्म भी बनाते हैं, एक्ट्रेसेस और मॉडल्स में इनकी काफ़ी घनिष्ठता है और साथ ही वो कोलकाता और बेंगलोर में होटल भी चलाते हैं जो एनपीजी होटल प्राइवेट लिमिटेड के नाम से वो चलाई जाती है। ज्योतिप्रिय और बाकीपुर की दोस्ती ने क्या-क्या गुल खिलाए वो अब जरा देखिए। हमारे पास इनकी काली करतूतों का पूरी पूरी फहरिस्त है। अब जरा देखिए कैसे बोगस शेयर के जरिए अभिषेक चौखानी के साथ मिलकर करोड़ों की Money Laundering की गई। 2011 में एनपीजी राइस प्राइवेट लिमिटेड के जरिए 60 लाख रुपए, 2013 में इसी कंपनी के जरिए, ये कंपनी बाकीपुर रहमान से जुड़ी हुई है, एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपए, 2009 में एक करोड़ अट्ठारह लाख अस्सी हजार रुपए, 2011 में इसी कंपनी के जरिए एक करोड़ रुपए और 2010 में एक करोड़ सत्रह लाख रुपए, 2008 में एनपीजी राइस प्राइवेट लिमिटेड के जरिए एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए और 2012 में इसी कंपनी के जरिए एक करोड़ पांच हजार रुपए। ये एनपीजी राइस मिल का कारोबार जो इनके साथ हो रहा है, अब देखिए एक करोड़ सत्तर लाख रुपए 2010 में, 2008 का फिर से ये आंकड़ा है दो करोड़ एक लाख अठहत्तर हजार रुपए, 2014 में एनपीजी राइस प्राइवेट लिमिटेड के जरिए एक करोड़ अंठानवे लाख पंचानवे हजार रुपए, 2014 में दो करोड़ छियालीस लाख पंचानवे हजार एक सौ और 2014 का एक और ट्रांजैक्शन सामने आ रहा है जिसमें दो करोड़ तैंतीस हजार रुपए का न्यारे वारे किए गए और 2007 में रुद्राक्ष व्यापार प्राइवेट लिमिटेड के जरिए दस करोड़ चौवन लाख अंठावन हजार रुपए, 2008 में Trimurti infra developers private limited के जरिए नौ करोड़ सतासी लाख दो हजार रुपए और 2007 में इसी त्रिमूर्ति कंपनी के जरिए तीन करोड़ तेईस लाख ग्यारह हजार रुपए और 2009 में एक और कंपनी की एंट्री होती है, इसका नाम है good life dealers private limited, इसके जरिए सात करोड़ रुपए की हेराफेरी होती है, साढ़े सात करोड़ के आसपास की हेराफेरी होती है। 2010 में यूनिकॉर्न कोमोडील प्राइवेट लिमिटेड के जरिए ग्यारह करोड़ अठहत्तर लाख नब्बे हजार रुपए। अब इन सबको अगर आप जोड़ दें तो ये जो रहमान साहब हैं बाकीपुर, इनके जरिए इकसठ करोड़ रुपए से ज़्यादा की Money Laundering का ये पूरा लेखा जोखा जो हमने आपके सामने पेश किए हैं। ये ममता के ईमानदार मंत्री हैं, ये परिवर्तन लाने वाले मंत्री हैं मां माटी मानुस को आगे ले जाने वाले ये मंत्री की काली करतूत है जिसे हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन ये अकेले दोस्त नहीं हैं, एक और इनके दोस्त हैं, उनके बारे में भी जरा समझिए। कालिदास साहा, कुछ दिन पहले तक ये पता चला था कि कालिदास साहा के गोदामों में पीडीएस राशन से लदा ट्रक गैरकानूनी तरीके से छिपा कर रखा गया था। काफी ये न्यूज़ वायरल हुई थी कि ममता दीदी के राज में चावल की चोरी हो रही है तो इनके ही गोदाम में पकड़ा गया था ये। ममता दीदी के राज में अगर आपका दोस्त मंत्री हो तो डर किस बात का है? डरने की बात वैसे भी नहीं है, क्योंकि कालिदास साहा तीन कंपनियों से जुड़ा हुआ है जिसका काम फूड एंड सप्लाई मंत्रालय से जुड़ा हुआ है और दोस्त Jyotipriya Mallick हैं। तो ऐसे ही Jyotipriya Mallick एक और मित्र हैं महेंद्र अग्रवाल। इनके बारे में बताया जाता है कि ये भी मंत्री जी के बहुत बड़े राजदार हैं। फूड एंड सप्लाई मंत्रालय में इनसे बड़ा कोई दलाल नहीं है। इनका मॉडस ऑपरेंडी बड़ा ही साफ है। जिस किसी को पीडीएस के अनाज की चोरी करनी है तो इसके लिए महेंद्र अग्रवाल सबसे मुफीद शख्स है। ये खुद और मंत्री के लिए कटमनी लेता है और उस पैसे को रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर देता है। बताया जाता है कि वो सारी कंपनियां का वो साइलेंट पार्टनर है, जिन जिन कंपनियों में वो और उसके परिवार के लोग डायरेक्टर हैं। उसकी लिस्ट भी आप देख लीजिए। ये सारी तहकीकात में हम लोगों ने ऊपर किए हैं, ये लिस्ट है। इन्हीं कंपनियों के जरिए वो Money Laundering का काम करता है। हमारे पास तीन ऐसे ट्रांजैक्शंस का पूरा ब्यौरा है जिससे आपको मालूम चलेगा कैसे ये सब मिलके बंगाल को लूटने में लगे हुए थे। 2010 में BD agro products private limited के जरिए संतानवे लाख, त्रिवेणी डीलकॉम प्राइवेट लिमिटेड के जरिए दो करोड़ इकहत्तर लाख पचास हजार और मेजेंटा डिस्ट्रीब्यूटर्स प्राइवेट लिमिटेड के जरिए दो करोड़ इक्यानवे लाख रुपए। मतलब ये कि इन तीन ट्रांजैक्शन के जरिए ही छह करोड़ उनसठ लाख पचास हजार की Money Laundering की गई। एक एक दस्तावेज आपके सामने है, एक एक ट्रांजैक्शन का ब्यौरा सबूत समेत हमने आपके सामने रखे हैं। जाहिर है करोड़ों का यह खेल जनता का हिस्सा काट कर ही खेले गए होंगे, लेकिन दीदी के राज में भला जनता की फिक्र कौन कर रहा है? कटमनी की सरकार में मंत्रियों ने जनता के पेट काटकर अपनी तिजोरी भरी है। जो जितना बड़ा मंत्री, जो ममता का जितना नजदीकी, उसने उतना ही बड़ा खेल किया है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।